हेलो गाइस, क्या आपका two step verification अभी कंप्लीट नहीं हुआ? तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। आज मैं बताऊंगा 2022 में two step verification कैसे करते हैं। तो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करें। तो फाइनली फ्रेंड्स, मैं अपने होम स्क्रीन पे आ चुका हूँ। तो हमें क्या करना है, क्रोम ओपन करना है। ओपन करने के बाद हमें अपना वाई टी स्टूडियो खोल लेना है। वाई टी स्टूडियो खोलने के बाद फ्रेंड्स हमें हमें अपना मोनेटाइजेशन वाला सेक्शन खोल लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं डॉलर बना है, तो इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स हमें हम देखेंगे यहाँ पे कि two step verification का दिया हुआ है सिंबल, तो हम फाइनली इस पर कंटिन्यू करेंगे, टच करके इसको कंटिन्यू कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हम हमको इस पर बहुत सारी चीज़ें दिखाई जा रही हैं। तो हम ऊपर देखेंगे कि हमारा जीमेल शो कर रहा है, तो जीमेल हम यहाँ से बदल भी सकते हैं। तो जीमेल बदलने के लिए हमें इस पर टैप करना होगा और जो भी जीमेल का हम two step verification करना चाहते हैं उसको कर सकते हैं। तो हम फाइनली इसको कंटिन्यू करते हैं। तो कंटिन्यू करने के बाद फ्रेंड्स ये देखिए हमारा two step verification नया पेज यहाँ पे खुल चुका है। तो हम इसको स्क्रॉल करके यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद फ्रेंड्स अब हमें अपना इस पर अपना नंबर डालना है। नंबर डालने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि टेक्स्ट मैसेज में हमें चाहिए ओटीपी या कॉल कॉल पे चाहिए। तो मैं टेक्स्ट मैसेज मैसेज पे कर देता हूँ। उसके बाद देख सकते हैं फ्रेंड मेरा O T O T P आ चुका है। ओटीपी आने के बाद यहाँ से मैं ओटीपी को कॉपी कर लेता हूँ। तो कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैंने अपना ओटीपी कर लिया है पेस्ट। तो फ्रेंड्स मैं इसको नेक्स्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड्स देख सकते हैं मेरा यहाँ पे टर्न ऑन आ रहा है, तो मुझे मैं इसको टर्न ऑन कर लेता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पे वाई टी स्टूडियो खुल रहा है। आपको इस पर डेस्कटॉप मोड ज़रूर सेलेक्ट करना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि मेरा two step verification पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है।
तो आप भी अपना इस तरह से two step verification कंप्लीट कर सकते हैं।
I hope आप समझ चुके होंगे कि two step verification कैसे करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम होती है तो comment करके ज़रूर बताएं, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। Thanks for watching.